नमस्कार, मैं हूं Chef Rahul और आज हम आए हैं अपने वादियों के बीच में और आज आप सबके सामने एक ऐसी रेसिपी लेकर आया हूं जो कि आप अगर ट्रिप पे आ रहे हैं, अगर पहाड़ों में घूमने आ रहे हैं तो बहुत आसानी से और अपने दोस्तों के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आज हम बना रहे हैं Pahadi chicken, जो कि अक्सर आप ट्रिप पे आ रहे हैं, अगर पहाड़ पे आ रहे हैं तो आप Pahadi chicken बना रहे हैं। और हमारे बीच में बहुत से लोग हैं, जैसे कि ये भैया है। भैया आपको कैसा लग रहा है यहाँ पे आके?
बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा है। हाँ, तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं फीडबैक भी यहाँ का मिल रहा है। और ये कौन सा जगह है? और आपको कैसा लग रहा है?
बहुत मस्त लग रहा है।
एरिया कैसा लग रहा है? तो आप देख रहे हैं फीडबैक भी देख सकते हैं, बहुत अच्छा लग रहा है इन लोगों को। और आप ऐसी वादियों में आए और एंजॉय करें और हमारे साथ जुड़े रहे और ऐसी रेसिपी आप देखते रहे और फॉलो करते रहे। चलते हैं हम अपने रेसिपी की तरफ।
हमारी टीम चिकन बनाने की प्रिपरेशन में अभी से लग चुकी है। एक टीम हमारी प्याज को काटेगा, प्याज सफाई करेगा और दूसरी टीम हमारी पत्थर का चूल्हा और लकड़ियाँ चुनने का काम कर रहा है। और पहाड़ों के बीच में ये बहुत ज़रूरी है कि आपको पत्थरों को चुन कर उसका चूल्हा बनाना है और लकड़ियाँ भी चुनने हैं। अगर आप जुगाड़ पहले से लेके चल रहे हो तो ठीक है, वरना आपको पहाड़ों के बीच से पहाड़ों से ही सहारा लेना होगा। तो अब जब तक सब कुछ हो रहा है तब तक क्यों ना हम चिकन को मैरिनेट कर देते हैं। तो चिकन मैरिनेट करने के लिए हमने दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया, यानी कि एक पैकेट, और थोड़े से हमने आपको हल्दी मसाला लिया है और थोड़ी सी नमक ले रखे हैं और इसमें आपको थोड़े से सरसों का तेल डाल के अच्छे से मिला लेंगे। चिकन धोने के लिए आप पहाड़ों की पानी का जो झरने की जो पानी होती है ना उसका यूज़ करें, बहुत ही बढ़िया तरीके से धुलता और स्वाद में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। उसी तरीके से जैसे कि आप घर में घरों की पानी यूज़ करते हो, जब पहाड़ों के बीच में हो ना तो पहाड़ों वाली पानी यूज़ करें, उनके स्वाद ही अलग होते हैं। तो बढ़िया से आपको चिकन को मैरिनेट करना है, अच्छी तरीके से मिलाना, और जब तक हमारा प्रिपरेशन हो रहा है ना तब तक आप चिकन को अच्छी तरीके से रेस्ट के लिए छोड़ दें। और अब हम चलते हैं चूल्हा जलाएंगे। चूल्हा जलाने के बाद जब कढ़ाई गर्म हो जाए तो उसके अंदर आपको सरसों का तेल डालना है। थोड़ा सा क्वांटिटी ज़्यादा होना चाहिए, घरों के हिसाब से थोड़ी सी क्वांटिटी ज़्यादा होना चाहिए क्योंकि चूल्हे पे बन रहा है तो थोड़ा सा समय लग जाता है। और प्याज को उसमें अच्छी तरीके से ब्राउन होने तक भुनना है। प्याज भुनने के लिए ना आपको उसमें थोड़े से नमक अगर आप डाल ले रहे हैं तो आपका प्याज ना बहुत जल्दी गलेंगे। पर आप जब पहाड़ों के बीच में है ना तो अपने स्वाद अनुसार नमक एक बार में ही डाल दे, उससे क्या होगा कि आपको बार बार नमक डालने नहीं होंगे और एक ही बार में तुरंत हर काम जल्दी होगा। तो नमक भी हमारा डल चुका है और प्याज हमारा अच्छे से भुना भी रहा है। अब भुनाते भुनाते एक चीज़ का ध्यान रहे कि अगर आपको लकड़ियाँ कम पड़ रही है तो उसका भी आप बैकअप पहले से ही रखें। बहुत लोग पहाड़ों के बीच में गैस सिलेंडर लेके भी जाया करते हैं, पर असली आपको पहाड़ों के मज़े लेने हैं तो आपको उनका ही सहारा लेना होगा, तो ही जाकर आप असली स्वाद ले पाएंगे पहाड़ों का।
तो अब हमारे इसमें हम एक टमाटर और थोड़ी सी हरी मिर्च डाल रहे हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है टेस्ट के लिए। तो ये सब कुछ डाल रहे हैं और आराम से इसको धीरे आंच पे ना पकने देंगे, धीमे आंच पर बढ़िया से पकने देंगे। जितना धीमे पकेगा ना, जितना अच्छे से भुनाएगा, स्वाद उतना ही आने वाला है। तो हम अच्छे से इसको प्याज को भूनेंगे। जब प्याज एक बार भून जाए तो भूनने के बाद इसके अंदर आपको जो चिकन आपने मैरिनेट करके रखे हैं उस चिकन को इसके अंदर वो ट्रांसफ़र कर देना अच्छी तरीके से। अब चिकन को भी हम चला लेंगे बढ़िया से, इसको बढ़िया चलाएंगे और चिकन को भी हमें भूनना होगा क्योंकि हमें चिकन का स्टॉक निकालना है। तो चिकन का स्टॉक निकालने के लिए आपको अच्छे से भुनाई करनी होगी। तो इसको हम कवर लगा देंगे, कवर लगा के इसको छोड़ देंगे पकने के लिए। दूसरी तरफ हम मसाले अब तैयार करेंगे। तो मसाले तैयार करने के लिए आसान तरीका, जितने भी मार्केट में पाउडर मसाले होते हैं सारे इकट्ठे कर ले एक बार में। तो हमने एक पैकेट हल्दी पाउडर, दो पैकेट जीरा पाउडर, दो पैकेट धनिया का पाउडर हमने ले रखा है। क्वांटिटी बिल्कुल सेम है, अगर एक किल-, एक के जी अगर आप चिकन बना रहे हैं तो क्वांटिटी इतना बिल्कुल सेम है। और इसी तरीके से आपको धनिया पाउडर भी ले लेना है और चिकन मसाला आपको दो पैकेट लेना है, जो कि एक पैकेट आप इस समय पे यूज़ करने वाले हैं और एक पैकेट आप चिकन बनने से दस मिनट पहले आप एक पैकेट का यूज़ करेंगे। तो सारे मसाले को अच्छे तरीके से मिला दें और मिलने के बाद अब वो क्या करना है कि जितने भी मसाले हैं ना, इन सारे मसाले को आपको चिकन के अंदर अच्छे से डाल देना ताकि आपका चिकन और मसाले दोनों एक ही टाइम पे भूनना है और एक ही टाइम पे तैयार हो जाए। तो सारे हमने मसाले डाल दिए हैं और इसके अंदर आपको डालना है अदरक लहसुन के पेस्ट भी हम इसी वक्त पे डाल देंगे। तो इस समय पे हम अदरक लहसुन का पेस्ट दो पैकेट यूज़ कर रहे हैं। एक पैकेट में आपको एक चम्मच के लगभग अदरक लहसुन के पेस्ट आपको मिल जाएंगे। तो आपको दो पैकेट यूज़ कर ले, छोटे-छोटे जो पैकेट होते हैं दो पैकेट आप यूज़ कर ले बढ़िया से और सबको अच्छे से चला दे, मिला दे, बढ़िया तरीके से मिला दे, क्योंकि नमक हमने पहले से ही डाल रखा है तो नमक डालने की अब कोई ज़रूरत ही नहीं है। हमारा जो चिकन है वो इतने पे ही अच्छे से धीमी आंच पे धीरे-धीरे पकते रहेगा और वापस इसको कवर लगा के हम ढक देंगे और इसको धीमी आंच पे पकने देंगे बढ़िया से। हमारा चिकन जब देख रहे हैं ना, बिल्कुल अस्सी परसेंट पककर बिल्कुल तैयार हो गया है। बिल्कुल आप इसका रंग देखिए, मसाले भी जो कढ़ाई में चिपकने शुरू हो गए हैं। तो इस बात का बहुत ही ध्यान रखना होता है क्योंकि जब लक-, जो लकड़िया का फ्लेम होता है ना, कभी धीमे होते हैं कभी हाई होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपको इस चीज़ को बड़े प्यार से बनाना होगा, ध्यान देते हुए। हमारा चिकन जो लगभग बन के तैयार है, तो इस टाइमिंग पे इसके अंदर हमें एक चम्मच, जैसे हमने बोले थे ना, एक पैकेट हमने जो चिकन मसाला बचा के रखा था और एक आधे चम्मच हमें गरम मसाला इसके अंदर मिलाना है और दोनों को मिला के अच्छे से वापस चलाना और थोड़ा सा इसके अंदर में पानी ऐड करना है। तो पहाड़ों के बीच में आपको गर्म पानी तो बिल्कुल नहीं मिलेगी, पर हाँ जो पानी है आप उसी पानी को थोड़ा सा आप इसके अंदर यूज कर ले। तो थोड़ा सा हम इसके अंदर पानी डाल रहे हैं। अब पानी डालने के बाद वापस हमको इसको चलाएंगे और चलाने के बाद वापस इसको हम कवर लगा के वापस इसको हम दस मिनट के लिए पकाना शुरू कर देंगे बढ़िया तरीके से। और धीमी आंच पे ही पकाएंगे, बिल्कुल फ्लेम हाई नहीं करेंगे वरना आपके जो मसाले हैं ना वो चिपक जाएंगे। तो देखिए हमारा जो चिकन है बन के बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं पीस जो बिल्कुल गल गए हैं अच्छी तरीके से और इसके मसाले में भी जो खुशबू और जो शाइनिंग और जो टेस्ट नज़र आ रही है ना, आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पहाड़ी जो चिकन है, पहाड़ पे चिकन जो बनाए हैं वाकई बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनने वाले हैं। तो हमारी जो टीम है फटाफट से प्लेटिंग करनी शुरू कर दी, क्योंकि उनको भूख बहुत तेज़ लगी थी और मुझे भी भूख बहुत तेज़, क्योंकि काफ़ी हमने मेहनत किया लकड़ियाँ चुनने में और उसके चूल्हे बनाने में। तो फटाफट से हम खाना खाएंगे अब, और खाना खाने के बाद तुरंत जाएंगे झरने में नहाने के लिए। तो और रोटियां हमने घर से ही बना रखी थी। अगर आप चावल रोटियां वहाँ पर बनाना चाहेंगे तो थोड़े समय, और आप सब देख रहे हैं कि हमारी टीम को चिकन बहुत पसंद आई है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को सेव कर लें और वीडियो को वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलेंगे ऐसी न्यू वीडियो के साथ।